हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने जा रहे हैं हरी चटनी, जिसका यूज़ Sandwich, चाट और बहुत सारी चीज़ों में किया जाता है। और इंडियन खाने में तो चटनी का क्रेज़ इतना है कि बिना चटनी के तो खाना ही खाकर नहीं होता है। तो चलिए आज इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक जार ले लिया है। अब यहाँ थोड़े से हम पुदीना के पत्ते ले लेंगे, जहाँ मैंने एक कटोरी ही पत्ते ले लिए हैं। साथ ही हम एक कटोरी हरी धनिया ले लेंगे। अब इसमें हम थोड़ी सी मिर्च डाल देंगे, हरी वाली। अब इसमें हम थोड़ा सा अदरक डाल देंगे और थोड़ी सी ही हम इसमें अब लहसुन डाल देंगे। साथ ही हम इसमें बाइंडिंग के लिए भुने चने की दाल डाल देंगे। इससे इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी आती है, जिससे चटनी थिक दिखाई देती है। अब इसमें हम थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे ताकि इसका टेस्ट अच्छा आए। आधा चम्मच इसमें हम काला नमक डाल देंगे और आधा चम्मच ही हम इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे। एक चुटकी हम इसमें हींग डाल देंगे और एक चम्मच हम इसमें चीनी डाल देंगे और 2 से 3 चम्मच हम इसमें दही डाल देंगे। आधा चम्मच इसमें हम नमक डाल देंगे और 2 से 3 चम्मच हम नींबू का रस डाल देंगे। अब इन सबको अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे। तो लीजिए, हमारी चटनी ग्राइंड हो चुकी है। अब हमें एक कटोरी में थोड़ा सा दही ले लेना है और उसमें हमें ये पीसी हुई चटनी को निकाल लेना है। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो लीजिए, दही और चटनी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब इसमें हम थोड़ी सी लाल मिर्च और पुदीने के पत्ते से इसकी गार्निशिंग कर देंगे। यहाँ मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च ले ली है और एक पुदीने के पत्ते से हम इसकी अच्छे से गार्निशिंग कर देंगे। तो लीजिए, हमारी green chutney बनकर के रेडी हो चुकी है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। ऐसी ही मोर वीडियोस के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी हिट कर दें। Thank you.